हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ इंस्टेंट बनने वाली सब्जियों के फोर रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये जॉब करने वाली लेडीज़ों के लिए अच्छा ऑप्शन है। अगर ऐसी ही वीडियो आपको देखनी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती है। मेरी पहली रेसिपी है पनीर भुर्जी। इसके लिए मैंने पैन गैस पे चढ़ा दिया और टू स्पून मैंने ऑयल डाल दिया। मैंने मस्टर्ड ऑयल दिया है और इसमें करीब तीन से चार हरी मिर्च कटी हुई मैं डाल दूँगी और इन्हें थोड़ी देर सौटे होने दूँगी। और दो बड़े साइज़ के मैंने प्याज लिए हैं, उन्हें भी बारीक चॉप कर लिया है। उन्हें भी ऑयल में डाल के दो मिनट तक हमें सौटे करना है। जब ये थोड़ा सौटे हो जाए तो आप इसमें दो बड़े साइज़ के टमाटर लीजिए और उन्हें भी बारीक चॉप कर लीजिए और इसे भी डाल दीजिए। इसे भी डालकर हम दो मिनट तक सौटे करेंगे। और मसालों में मैंने टू स्पून करीब रेड चिली पाउडर लिया है। ये कश्मीरी रेड चिली पाउडर है। और वन टीस्पून मैंने गरम मसाला लिया। इन दोनों को मैंने डाल दिया इसमें और इन्हें भी थोड़े देर सौटे होने दिया। और इसमें कोई भी मसाला मैंने नहीं लिया है। और ये 250 ग्राम करीब पनीर है। इन्हें हाथों से मैंने तोड़ लिया था। इसे भी डाल दूँगी और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और स्वाद के अनुसार आप इसमें नमक डाल दीजिए और अच्छे से मिला दीजिए। और मेरी सब्ज़ी बनकर रेडी। बस ये पाँच मिनट में सब्ज़ी बन जाती है। और इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। देखिए, ये कितनी अच्छी लग रहा है बनने के बाद। और मेरी दूसरी रेसिपी है मटर दो प्याजा। ये भी सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बन जाती है। इसके लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दिया और उसमें टू स्पून ऑयल डाल दिया। ऑयल जब हीट हो गया तो उसमें मैंने तेज़पत्ता डाला और हाफ़ टी स्पून खड़ा जीरा, तीन कटी हुई हरी मिर्च और चार पाँच कली लहसुन के जिसे मैंने बारीक काट लिया है, उन्हें भी ऑयल में डाल दूँगी। और एक इंच टुकड़ा अदरक का जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है, इन सबको डाल के मैं थोड़े देर सौटे होने दूँगी। और ये दो मीडियम साइज़ के प्याज है, जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। इन्हें थोड़े देर सौटे होने दूँगी। करीब एक से दो मिनट आप सौटे कर लीजिए। जब ये सौटे हो जाए तो आप इसमें हरे मटर ले लीजिए। ये मैंने फ्रोज़न मटर लिया है, आप फ्रेश मटर भी ले सकती हैं। और इन्हें डाल दिया। इन्हें भी मैं दो मिनट तक करीब सौटे होने दूँगी। उसके बाद मैंने दो टमाटर लिया, उन्हें भी रफली चॉप कर लिया है और इसे भी डाल दूँगी। ये बहुत ही फटाफट बन जाती है सब्ज़ी और वन टीस्पून मैंने गरम मसाला लिया और स्वाद के अनुसार नमक। बस हमें इतनी ही मसालों की ज़रूरत है और कुछ भी नहीं मैंने डाला है, न लाल मिर्च डाला, न कोई और मसाले। और ये बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और अच्छी बात यह है कि इन सब सारी सब्जियों में पौष्टिकता मेंटेन रहती है। और थोड़ी देर के लिए मैंने दो मिनट के करीब इन्हें ढक दिया और मेरी सब्ज़ी बनकर रेडी।
और ऊपर से मैंने हरी धनिया की पत्ती डाल दी। और मैंने फ्लेम ऑफ़ कर दिया और इसे मैंने सर्विंग प्लेट में निकाल दिया। देखिए, ये भी सब्ज़ी बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। मेरी थर्ड रेसिपी है आलू, टमाटर, प्याज की सब्ज़ी। ये भी बहुत ही जल्दी बनती है और इतनी स्वादिष्ट बनती है कि आप जब बनाएँगे, खाएँगे तो आपको पता चलेगा कि ये कितनी टेस्टी सब्ज़ी है। इसके लिए मैंने प्याज लिया है और आलू लिए और टमाटर और हरी मिर्च, जिन्हें मैंने रफली काट लिया था और मसालों में मैंने गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, नमक और हल्दी पाउडर लिया है। और मैंने ये कुकर में बनाया है। गैस पे मैंने कुकर चढ़ाया और उसमें वन स्पून मैंने ऑयल डाल दिया और जब ये हीट हो गया तो मैंने इसमें कटी हुई हरी मिर्च, कटे हुए प्याज, टमाटर सब आप रफली चॉप कर लीजिए, चाहे जैसे आपकी इच्छा करें, और सारी चीज़ों को एक साथ डाल दीजिए। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर मैंने डाल दिया, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला और स्वाद के अनुसार नमक। इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और थोड़ा सा पानी डाल के मैं चला लूँगी। और कुकर को बंद कर दूँगी और दो से तीन विसल लाने तक हमें इन्हें पकाना है। ये मेरे तीन विसल हो गए हैं। जब प्रेशर निकल जाए तो आप कुकर खोलिए और ये देखिए मेरे सब्ज़ी बन के रेडी।
और इन्हें आप अच्छे से चला दीजिए और इसे सर्विंग बाउल में मैंने निकाल दिया। ये भी सब्ज़ी बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। मेरी चौथी रेसिपी है तले हुए चटपटे बैगन। इसके लिए मैंने बैगन लिया, ऐसे गोल साइज़ में मैंने थोड़े मोटे मोटे काटे हैं और नमक लिया, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और आमचूर। अब मैं बताती हूँ कि मैंने इसे कैसे बनाया है। मैंने एक बाउल लिया और उसमें ये आमचूर पाउडर लिया, करीब एक टीस्पून होगा, और नमक डाल दिया, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और वन स्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया और इन्हें अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ा पानी डाल के इन्हें एक घोल तैयार करना है। घोल बहुत ही पतली नहीं होनी चाहिए और न बहुत ही गाढ़ी। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मिक्स करते जाइए। देखिए, हमारी कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए। अब मैंने पैन रख दिया गैस पे और उसमें ऑयल डाल दिया और इस घोल में मैंने बैगन को डाला और सारे बैगनों को मैंने इस तरह घोल में डाल के और पैन में डालती गई। सारे बैगनों को आप इस तरह पैन में सब डाल दीजिए। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटे लगते हैं। इसे आप दो मिनट के लिए ढक दीजिए और दो मिनट बाद इन्हें पलट दीजिए। देखिए, मैंने सारे पलट दिए हैं और फिर दो मिनट के लिए ढक दिया। देखिए, इस तरह से आप पलट के देख लीजिए कि दोनों तरफ़ से अच्छे से ये तल जाए। ये बन के मेरी रेडी हो गए। ये आप पराठा, रोटी जिससे चाहिए उससे खाइए, बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब मैंने इसको प्लेट में सर्व कर लिया। देखिए मेरा रेडी है।